हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग प्रॉपर्टी जो लॉग का पढ़ रखे हैं उस पर हम लोगों ने सवाल किया था, तो कुछ और सवाल आज करेंगे और साथ ही साथ लॉगरिथमिक इक्वेशन को कैसे सॉल्व करते हैं वो देखेंगे। ठीक है, तो फिलहाल लॉगरिथमिक इक्वेशन में अगर जो आपको कहीं दिखता है log f of x to the base a is equal to log g of x to the base a, तो यहाँ भी बेस a है, यहाँ भी बेस a है, तो दोनों जगह बेस a है, तो ये सीधे हो जाएगा f x is equal to g x. इसको सॉल्व कर लीजिए, लेकिन एक बात का ध्यान रखिए कि इसको सॉल्व करने से जो भी x आएगा उस x में से वही लेना है जिसके लिए एफ एक्स पॉजिटिव हो और जी एक्स पॉजिटिव हो। तो कभी भी सॉल्व करते हैं तो सबसे पहले इस बात का ध्यान रखिए कि डिफाइन होना चाहिए। ठीक है, f x greater than zero and g x greater than zero. और अगर ये बेस ए जो हमने लिखा है वो भी एक्स के रूप में है तो आपको ये भी ध्यान देना पड़ेगा कि a should be greater than zero and a should not be equal to one. तो ये जो हमने लॉग का डेफिनेशन में लिख रखा था उस चीज का ध्यान रखना जरूरी है। देखिए लॉग में दोनों तरफ बेस सेम होगा तो लॉग को हटा देंगे और सीधे इसको सॉल्व कर लेंगे, लेकिन डिफाइन होने वाला कंडीशन आपको अप्लाई करना है। पहले डिफाइन होना चाहिए फिर आपको सेटिस्फाई करना चाहिए इक्वेशन को। ऑलराइट, तो कभी-कभी दूसरा रूप ऐसा भी हो सकता है कि log f x to the base a is equal to g x, इधर लॉग है इधर नहीं है, तो आप इसको लॉग को एक्सपोनेंशियल में ले जाइए ऐसे करके f x is equal to a to the power g x. अब इसको सॉल्व कीजिए, लॉग से छुटकारा मिल गया। लेकिन ये ध्यान रखना है कि ये एफ एक्स जो है इसमें एफ एक्स पॉजिटिव होना चाहिए और base a not equal to one, a greater than zero. तो ये जो कंडीशंस हैं लॉग के ये लगते रहने चाहिए। ठीक है, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा, दोनों तरफ लॉग का बेस सेम हो गया और नहीं तो ऐसा हो गया, तब हम लोग सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, और कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि मान लिया a to the power f x is equal to g x है, तो इसमें कोई आ, दिक्कत नहीं है, इसको इधर ले आएंगे, एफ एक्स बराबर कितना आएगा L log of g x to the base. ये हमने सिखाया है कि ये इधर जाएगा तो यहाँ एक्सपोनेंशियल का बेस इधर जाके लॉग का बेस हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लॉग को सॉल्व कर सकते हैं लॉगरिथमिक इक्वेशन में। Alright, now let's have few questions based on this. पहला सवाल, पहला सवाल है आपका three to the power Log five base four minus five to the power log three base four. अच्छा, जब भी हम क्वेश्चन डिस्कस करते हैं तो वीडियो पॉज करके पहले आप सवाल को खुद से बनाएं और उसके बाद यहाँ से मिलाएं। आपसे बन गया तो वेल एंड गुड, नहीं बना तो ये देखिए कि कहाँ आप रुक रहे थे। ऑलराइट, चलिए यहाँ पर देखते हैं कि क्या लगाना होगा। तीन चार पाँच इसमें भी है, तीन चार पाँच इसमें भी है, तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि कोई प्रॉपर्टी लगेगा। तो कोई प्रॉपर्टी क्या था, एक प्रॉपर्टी था a to the power log, मैं बार बार प्रॉपर्टी लिख दिया करूंगा ताकि आपको याद हो जाए। A to the power log b base c, तो ये ए और बी आपस में चेंज एक्सचेंज हो सकता है यहाँ से यहाँ पर पोजीशन, और फिर भी सेम रहता है, लेकिन सी वहीं पर रहेगा। तो इसका इस्तेमाल करो। तो अगर इसको हम यहाँ ले आते हैं और इसको यहाँ ले जाते हैं तो क्या लिखा जाएगा बोलिए, three to the power log five base four minus three to the power log five base four. तो इनफैक्ट दोनों सेम था, इसलिए ये कितना हो गया जीरो। आई बात समझ में? ठीक है, चलिए दूसरा सवाल को देखते हैं। अगर आपने वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलता रहे लेटेस्ट वीडियो का, और आप यहाँ कंटिन्यूसली पढ़ाई कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपको कोई कोचिंग करने की आवश्यकता नहीं है। अगर जो कर भी रहे हैं तो आप करते रहिए, लेकिन यहाँ से आप सीखते रहिए। ये दिया गया है a to the power four into b to the power five is equal to one. आपसे पूछा जा रहा है log a to the power five b to the power four to the base a. जब कभी भी आप सवाल बनाते हैं तो गिवन इंफॉर्मेशन को और जो पूछा जा रहा है उन दोनों को एक बार नज़र में रखिए और कोशिश कीजिए ये करने की कि जो इंफॉर्मेशन है वहां से सवाल तक कैसे पहुंचा जाए। समझ रहे बात को? तो इंफॉर्मेशन में ये दिया है, सवाल में लॉग का बेस ए है और ये ला रहा है, तो हम लोग यहाँ पर दोनों तरफ अगर लॉग ले लेते हैं, दोनों तरफ लॉग ले लेते हैं, log a to the power four b to the power five zero base a में, तो क्या होगा? बेस ए क्यों लिए? लॉग लगाए हैं दोनों तरफ, जैसे x बराबर y है तो लॉग दोनों तरफ आप ले सकते हैं, log x बराबर log y होगा, क्योंकि x और y दोनों में x और y दोनों बराबर है तो log में रखेंगे तो दोनों क्या आएगा? सेम है। बोलोगे सर बेस, तो बेस आप कुछ भी रख सकते हैं as per the requirement need of the question, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दोनों तरफ लॉग का बेस सेम होना चाहिए। ऑलराइट, तो इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल करेंगे अगर, तो यहाँ पर बेस हमने a लिया है क्योंकि यहाँ क्वेश्चन में a पूछा जा रहा है, इसलिए हमने भी यहाँ a लिया है। अब this into this है। अब देखिए log का एक प्रॉपर्टी हमने बताया था, log m n, base कुछ भी हो तो log m plus log n होता है, याद होगा आपको।
तो यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, यहाँ पर मिल जाएगा ये दिस इंटू दिस, तो इसको लिखेंगे तो हो जाएगा log a to the power four base a plus log b to the power five to the base a is equal to zero. ये इधर आ जाएगा फोर प्लस, ये भी इधर आ जाएगा five log b base a is equal to zero. So this is what we got. Now according to the question जो हमको चाहिए इसको आगे बढ़ाएँ तो दिस इंटू दिस, फिर से यही फार्मूला लगाएँगे तो आ जाएगा log a to the power five to the base a plus log b to the power four base a। ये फाइव आ गया, अब plus four log b base a। अब यहाँ से देखिए b बेस a का वैल्यू रख सकते हैं, कैसे, या इससे कितना रखेंगे, b बेस a का वैल्यू आ जाएगा माइनस फोर, इसको इधर ले जाएँगे तो minus four upon five, minus four upon five, तो कितना आ जाएगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, नाइन अपॉन फाइव, ठीक है, नाइन अपॉन फाइव। ऑल राइट, उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। जो भी सवाल में जो फार्मूला इस्तेमाल हो रहा है वो मैं लिख दिया करता हूं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो समझने में, ठीक है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये एक हमने सवाल लिया है log x to the base, uh, log x upon b minus c, log y upon c minus a, log z upon a minus b। यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पर हमने बेस नहीं दिया है तो आप दस मान सकते हैं या कुछ भी मान सकते हैं। जनरली, uh, सब लोग दस ही मान के चलते हैं, लेकिन अच्छे सवालों में ये दिया रहना चाहिए, ठीक है। हम नहीं है तो मान लेते हैं दस रहा होगा, कुछ भी रहा होगा सब में सेम ही रहेगा, ठीक है। तो इसको आप दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। एक इजी मेथड ले लेते हैं, मान लिया कि जब कभी भी बहुत सारा रेशियो आपस में बराबर हो तो उसको हम लोग कुछ मान लिया करते हैं, आपने पढ़ा होगा बहुत बार, something upon something is equal to something upon something, तो उसको कुछ मान लेते हैं के से। अब एक एक करके मान लिया इसको देखते हैं, तो यहाँ से आ जाएगा log x is equal to k into b minus c, ठीक है, log y is equal to k into c minus a, log z is equal to k into a minus b। आपको चाहिए x into y into z, x into y into z तब आएगा जब इन तीनों को जोड़ेंगे, ऐड करेंगे। बोलोगे सर कैसे, तो log a इस फार्मूले से, log a plus log b बराबर log a into b, ठीक है, बेस कुछ भी रहा हो सब में सेम रहेगा। तो log a plus log b plus log c plus log d, तो सब a b c d गुना हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर सबको ऐड करेंगे तो ऐसा लिखा आएगा log x plus log y plus log z, तो इसको जब जोड़ेंगे तो ये जीरो हो जाएगा।
के कॉमन आ जाएगा, बी और बी कट जाएगा, सी और सी कट जाएगा, ए और ए कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से आ गया log x plus log y plus log z, और अगर जो इसका इस्तेमाल करें तो log x into y into z हो जाएगा, this will be zero. आपको मैंने बताया था कि log का वैल्यू जीरो आ रहा है यानी ये वन होगा, या ऐसे कह सकते हैं यहाँ जो भी बेस होगा ये इधर जाएगा तो इस बेस का पावर जीरो, समथिंग पावर जीरो कितना हो जाएगा वन। तो उम्मीद करते हैं बात समझ में आई होगी। इस चीज का ध्यान रखिएगा कि log बराबर जीरो है यानी इनपुट जरूर वन होगा। ऐसे करके log x to the base something is equal to zero, तो x बराबर कितना है ये इधर जाएगा a to the power zero, this is one. So जब भी log something बराबर जीरो है तो ये वन होगा, ध्यान में रखना है। So this is the easiest way. क्यों? क्योंकि आप लोग बचपन से पढ़ रखे हैं बहुत सारा something upon something, something upon something, some इस तरीके से बराबर तो कुछ मान लेते हैं और फिर आगे बढ़ाते हैं, और बहुत सारा चीज़ एक ही जैसा है तो एक को सॉल्व कीजिए उसी तरीके से सारा लिख सकते हैं सिमिलरली का इस्तेमाल करके। अगर इसी को हम लोगों को सॉल्व करना हो मान लिया दूसरे मेथड से, तो आप रेशियो और प्रोपोर्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा जिसको याद होगा उसको आसान लगेगा, वरना कठिन लग सकता है, लेकिन आप कोशिश ज़रूर करें कि सीखने में क्या जाता है। अगर हम लोग सीख लेते हैं कि दूसरे मेथड से भी बनाया जा सकता है तो कोई परेशानी नहीं है। इसी बहाने रिवीजन हो जाएगा पुरानी बातें जो आपने पढ़ रखा है। ठीक है, ये कह रहा है log x upon b minus c बराबर log y upon c minus a बराबर log z upon a minus b। आप पढ़े हैं a upon b बराबर c upon d है, तो ऊपर वाले को आप जोड़ या घटा सकते हैं, तो नीचे वाले को भी जोड़ या घटा सकते हैं। मतलब ऊपर में अगर जो a plus सी किया नीचे में b, b plus D करना, ऊपर में a minus सी किया तो नीचे में b minus D करना पड़ेगा। और ये जनरलाइज में बहुत सारे के लिए लगता है। तो सारे न्यूमरेटर को जोड़ घटा रहे हैं तो डिनोमिनेटर में जोड़ घटा दीजिए तो वो रेशियो के बराबर ही रहता है। तो यहाँ पर भी मैं लगाने जा रहा हूँ कि this upon this, this upon this, this, तो ऊपर में सबको जोड़ दे रहे हैं। और जोड़ क्यों रहे हैं? क्योंकि हमको x इंटू वाई चाहिए। x इंटू वाई कैसे आएगा? तो log a plus log b बराबर log a into b। तो इसको अगर जो जोड़ देंगे आप तो log x plus log y और प्लस log z बट्टा, तो नीचे में क्या आ जाएगा? B minus सी, सबको ऊपर जोड़ा है तो नीचे भी जोड़ना पड़ेगा, तो ये क्या हो जाएगा? जीरो। तो ये हो जाएगा आपका log x into y, ये इसके इक्विवेलेंट है, ये नीचे में जीरो ये नहीं कि अनडिफाइंड हो गया, ये इसके इक्विवेलेंट लिखा गया है। सो this upon this बराबर दिस, तो ये जीरो इधर जाकर गुना होगा तो इसको जीरो कर देगा। This imply zero is equal to log x y z.
ये डिनोमिनेटर में डिवाइड करने के लिए जीरो नहीं आया है, बल्कि ये आपके कैलकुलेशन को आसान करने के लिए ऐसा आया है। So this is equivalently zero, तो इधर जाकर के ये गुना होकर के so this upon this is equal to this upon this, तो ये इसमें गुना हो जाएगा तो जीरो हो जाएगा। तो log x y z बराबर zero, this imply x y z बराबर one. So this is what you got. Alright, now let's move to the next question. Next question कहता है x is equal to this, y is equal to this and z is equal to this. Prove that, uh, ये प्रूफ करना है one plus x y z two into y z के बराबर होगा। ठीक है, तो क्या कर सकते हैं आप, कभी-कभी क्या रहता है ना कि जो प्रूफ करने दिया गया है, to proof one plus two x y z is equal to, sorry, one plus x y z is equal to two y z, तो जो प्रूफ किया रह-, दिया गया है उसी को हम थोड़ा सा, सिंप्लीफाई कर दें कि इतना is equal to इतना प्रूफ करें या इतना प्रूफ करें x। बोलोगे सर इससे फायदा क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए जो अननोन वेरिएबल्स जब दिए हुए हैं वो एक तरफ आ गया, इधर कांस्टेंट आ गया, तो सारे वेरिएबल्स को एक जगह रख करके और उसको सिंप्लीफाई करके कांस्टेंट तक हम लोग पहुंच जाएंगे। और ऐसे क्या रहता है, एलएचएस को भी सॉल्व करना रहता है और आरएचएस को भी सिंप्लीफाई करना रहता है, दोनों को बराबर करना रहता है, LHS is equal to RHS. वैसे भी कर सकते हैं। यहाँ पर हम आप लोग लेकर चलते हैं, अब इसको हम मान लेते हैं, इसको प्रूफ करना मतलब इसको प्रूफ करना, this and this are two same expressions, right, express in two different ways. तो इसको लेके चलते हैं, मान लिया जाए एलएचएस को यहां से मान लिया one upon y z plus x. चलिए वाई जेड को वाई यहां से क्या लिखेंगे, वाई यहां पर दिया हुआ है और जेड यहां दिया हुआ है, log two a base three a और into log three a base four a plus log a base two a. This is what we have. All right, अगर आप एक प्रॉपर्टी याद करो तो हमने बताया हुआ है कौन सा प्रॉपर्टी, यहां मैं लिखता हूं log b base a into log c base b, ये दोनों सेम है तो कैंसिल हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो बच जाएगा log c base a। इसी प्रॉपर्टी का यहाँ इस्तेमाल कर रहे हैं कि थ्री यहाँ भी है, थ्री यहाँ भी है, कैंसिल हो जाएगा तो ये बच जाएगा वन अपॉन log, ये बच जाएगा टू ए, अब बेस में बच जाएगा फोर ए, अब plus log a base two a, ये ऊपर जाएगा न्यूमरेटर में तो हो जाएगा log four a base two a अब plus log a base two a. दोनों जगह बेस सेम है तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, हो जाएगा four a square base two a. इसको आप लिख सकते हैं log टू ए का whole square base two a, ये इधर आ जाएगा टू, हेंस प्रूव्ड। अच्छा, यहाँ पर लिखा हुआ नहीं है, ये मान के चल रहे हैं कि वैसा ए है जिसके लिए सब डिफाइंड है, मतलब ए ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए और इसको वन नहीं होने के लिए वन बाई टू भी नहीं होना चाहिए, इसको वन होने के लिए वन बाई थ्री भी नहीं होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन में मेंशन नहीं था, तो ये हम लोग मान के चल रहे हैं, वैसे स्टैंडर्ड क्वेश्चन में हमेशा ये मेंशन रहेगा। All right, so sometime when we have to prove something, तो उसी एक्सप्रेशन को थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लें तो सिंप्लीफाइड फॉर्म को प्रूफ करना ज़्यादा आसान होता है। ठीक है, अगला सवाल देखिए क्या दिया हुआ है। A is equal to log 18 base 12, a is equal to log 18 base 12 और b is equal to 15 base 24। तो a b plus five into a minus b निकालना है। ठीक है, आसान है। क्या कर सकते हैं, 18 और 12, 54 और 24, इन सब में अगर जो देखो तो दो ही नंबर प्राइम नंबर्स इसमें प्राइम फैक्टर इस्तेमाल हो रहे हैं, 2 और 3। So let's break it into the form of 2 and 3। इसको हम लोग लिख लेते हैं log 18 upon log 12, सबको बेस 2 में कन्वर्ट कर देते हैं। B is equal to log 54 upon log 24। इसको अगर जो लिखेंगे तो कितना आएगा बोलिए, 18 को लिखेंगे 9 गुने 2, ठीक है, तो 2 इंटू इसको लिखेंगे 2 इंटू नाइन, इसको लिखेंगे 4 इंटू थ्री। तो जो आपने 2 इंटू नाइन लिखा है तो log a into b को log a plus log b लिखेंगे तो हो जाएगा log 2 base 2 1 और log 9 base 2 हो जाएगा थ्री का स्क्वायर, यानी 2 log 3 base 2 upon ये चार गुने दो आ जाएगा 2 plus log 3 base 2। So this is what we will get. आप इसको ढंग से खुद से कीजिएगा। इस चौवन को लिख सकते हैं आ, कितना, 3 का क्यूब इंटू टू, इसको 24 को लिख सकते हैं 2 का क्यूब इंटू थ्री। तो अब अगर जो लॉग इस पे लगाएंगे तो अलग अलग आएगा, तो कुछ ऐसा होगा log 3 base two plus one divide divided by 3 plus log 3 base 2। सबको एक बेस में कर दिए तो आसान हो गया। log 3 base 2 यहाँ भी, log 3 base 2 यहाँ भी, log 3 base 2 यहाँ भी, log 3 base 2 यहाँ भी। तो log 3 base 2 को मान लिया, थोड़ा देर के लिए मान लेते हैं t, तो आपको ये क्या दिख जाएगा, 1 plus two t divided by two plus t, ठीक है, ये a हो गया। और यहाँ हो जाएगा three t plus one divided by three plus t, ये b हो जाएगा। अब आपको जो चाहिए उस पर चले जाइए, a b plus five into a minus b, this is what we want. So we have to simplify 1, इसलिए log 3 base 2 को मान लिए क्योंकि बहुत कॉम्प्लिकेटेड दिखने लगता, तो थोड़ा सा आसान लगेगा क्योंकि सब जगह एक ही चीज़ है। 1 plus two t, 1 plus two t upon two plus t multiplied by three t plus one upon three plus t, five into one plus two t upon two plus t minus three t plus one upon three plus t. अगर जो आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो कितना आएगा, तो थोड़ा सिंप्लीफाई किया जाए, ये नीचे गुना हो जाएगा, ऊपर में आ जाएगा six t square plus five t plus one divided by, नीचे में अगर जो करेंगे कैलकुलेशन तो L C M two plus T और थ्री प्लस टी और दोनों का सेम ही आएगा, तो एलसीएम को साथ में ऐसा करते हैं, एक ही बार लिख देंगे प्लस फाइव इंटू, और ये हो जाएगा आपका, चलिए थोड़ा सा अलग करते हैं कैलकुलेशन, ये हो जाएगा, अ, six t square plus five t plus one, इसका लिख दिए। अब two plus three into three plus t, two plus three into ये दोनों का एलसीएम सेम है, अब प्लस फाइव इंटू ये इसमें गुना होगा, ये इसमें गुना होगा, तो कितना हो जाएगा टू टी स्क्वायर, ठीक है, और प्लस सेवन टी और प्लस थ्री और minus six, minus three t square, sorry minus, three t square और टी और माइनस सेवन टी और minus two divided by two plus t into three plus t. This is what we will get. थोड़ा कॉम्प्लिकेशन है इसमें कैलकुलेशन में, तो ये और ये कट जाएगा, ये नहीं कटेगा, ये जो था थ्री टी स्क्वायर ये कटेगा नहीं, ये कट जाएगा। अब यहाँ से कितना आएगा, three, two minus three minus one t square, और वन टी स्क्वायर में पाँच से गुना करेंगे तो minus five t square, six t square में से ही हो जाएगा टी स्क्वायर, ठीक है, और प्लस यहाँ से हो जाएगा आपका फाइव टी, ये बच जाएगा फाइव टी, और प्लस यहाँ से आपका तीन माइनस दो एक हो जाएगा और पाँच, पाँच एक छः हो जाएगा, divided by two plus t into three plus t, ये आ गया, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ थ्री फाइव टी स्क्वायर ये दोनों सेम है तो ये कैंसिल होके कितना आ जाएगा one, so one will be its answer. थोड़ा सा कैलकुलेशन था, तो आप कभी-कभी देखने में सवाल कितना छोटा लग रहा है, this is equal to, uh, this and this is equal to this, find this, तो कैलकुलेट करने आना चाहिए, ठीक है। <coughs> Patiently moving to the next question.
Y is equal to a to the power one upon y दिया हुआ है, z दिया हुआ है, तो x को प्रूफ करना है। ये y और z जो है x और z मिलाना है। तो x और z में रिश्ता तब आएगा जब x यहाँ भी है, इसमें भी है और x इसमें नहीं है, x और z यहाँ से लाना है, यानी y दोनों के बीच में y जो है वो रिलेट करेगा, ठीक है। चलिए हम लोग एक काम करते हैं, इससे अगर जो इतना का पावर ये है तो इस पावर को पकड़ेंगे, ये इधर जाएगा, तो मैंने सिखाया है कि log y to the base a लिखेंगे। आपको याद हो रहा होगा पहले वीडियो में, इसीलिए मैंने बताया था कि इधर से एक्सपोनेंशियल से LOG, LOG से एक्सपोनेंशियल जाने वक्त बहुत सारा छोटा छोटा बात कर रहे थे, इसी वजह से कि बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। One upon one minus log x to the base a, all right. तो यहाँ, यहाँ पर डायरेक्ट आप देखिए ना, अब इसी पे चले जाते हैं, इसको यहाँ पर रख देंगे, log y का वैल्यू पता चल गया, तो z is equal to क्या लिखेंगे, या थोड़ा सा इसको और सिंप्लीफाई कर लीजिए, यहाँ से अब लाइए, तो a इस तरफ जाएगा तो कितना लिखाएगा, log z base to the log z to the base a। तो इस तरीके से ये हो जाएगा आपका one upon one minus log y base a। इससे ये आ गया, इससे आ गया। अब इसको log y base a को उठा करके इसमें रख दीजिए, ठीक है, यहां से इसको उठा करके इसमें रख दीजिए इस चीज को। तो इससे इसमें रखेंगे, अगर ये यहां से आया है तो इसको यहां रखेंगे तो कितना आएगा, one upon one minus log y का वैल्यू रख दीजिए, one upon one minus log x to the base a. अब इसको जरा सिंप्लीफाई किया जाए, what will you get, you will get one minus log x to the base a upon, this will come here, so you will get minus log x to the base a. Is that clear? हम लोगों को एक्चुअली निकालना कितने क्या है, हम लोगों को निकालना है x in form of log z, ठीक है। चलिए ये हो जाएगा आपका minus one upon log x to the base a plus one, ठीक है। So log z is equal to this, तो इसको इस तरफ भेजा जाए तो हो जाएगा one minus log z to the base a is equal to, और इसको उस तरफ भेज देंगे तो one upon log x to the base a. Reciprocal कर देंगे तो हो जाएगा one upon one minus log z to the base a is equal to, उल्टा कर दीजिए तो हो जाएगा log x to the base a.
अब इसको कुछ मान लीजिए और log x है तो इसका x निकालना है तो a को इधर ले जाना पड़ेगा, जैसे ऐसे रहता है ना log x to the base a बराबर b है, x निकालना है तो इसको इधर ले जाएगा तो कितना हो जाएगा x बराबर a to the power b। तो सिमिलरली a इधर ले जाएगा तो हो जाएगा a to the power one upon one minus log z to the base a is equal to x। तो कुछ नहीं करना था, फार्मूला को बार बार अप्लाई करना था और जहां दिया हुआ है और जहां पहुंचना है उन दोनों के बीच में रिश्ता निकालना था, ठीक है। अगला सवाल देखिए, log a to the base b into log a to the base c, सबका बेस अलग अलग है तो इस केस में सॉल्व करना मुश्किल हो जाएगा ना। तो हम लोग क्या करेंगे, सबका बेस सेम कर लेंगे। हम लोग क्या करेंगे, सबका बेस सेम कर लेंगे। सेम करने के लिए इस फार्मूला का इस्तेमाल कीजिए, log a base b is equal to log a upon log b। याद कीजिए, बोलोगे सर यहाँ बेस बेस कुछ भी होगा और दोनों जगह लेकिन सेम होगा। इसको वही लिखते हैं log a upon log b into log a upon log c plus ये कितना हो जाएगा log b upon log a into log b upon log c plus log c upon log a into log c upon log b is equal to 3, where ABC are different positive real numbers not equal to 1. ABC 1 नहीं है और सब डिफरेंट है, ठीक है। तो अगर जो आप यहाँ पर इसका एलसीएम देखें log b log c, ऐसा करते हैं log LCM लीजिए तो कितना आ जाएगा log ABC, इसमें log a घट रहा है तो log a ऊपर गुना कर दिए तो हो जाएगा log a का होल क्यूब, इसमें log b घट रहा है तो ऊपर गुना कर दिए तो हो जाएगा log b का होल क्यूब प्लस log c का होल क्यूब, और सब में आ जाएगा log a b log b, तो ये हो जाएगा three log a log b into log c। अगर थोड़ा देर के लिए इसको x कह लीजिए, इसको y कह लीजिए, इसको z कह लीजिए, तो देखिए तो कितना अच्छा चीज़ है, x cube y cube z cube is equal to three x y z, x cube y cube z cube is equal to three x y z. तो क्या पूछ रहा है, a into b into c। यहाँ से दो बातें आती है, या तो x बराबर y बराबर z हो, x बराबर y बराबर z हो तो बराबर हो जाएगा, और नहीं तो x plus y plus z हो जीरो। आपको याद होगा ये बहुत ही फेवरेट आइडेंटिटी है, a cube plus b cube plus c cube बराबर three a b c, then a plus b plus c बराबर जीरो या a बराबर b बराबर c। यहाँ x बराबर y बराबर z क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि x बराबर y बराबर z लिखोगे तो log a बराबर log b बराबर log c आ जाएगा, और तब a b c तीनों क्या हो जाएगा बराबर, जो कि पॉसिबल नहीं है, डिफरेंट दिया हुआ है, ठीक है। तो यही बच जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा आपका log a plus log b plus log c is equal to zero. तो log a plus log b plus log c इस फार्मूला से log m plus log n is equal to कितना, log m into n। इसका इस्तेमाल करेंगे तो क्या आ जाएगा, log a into b into c बराबर जीरो। तो यहाँ से ए बी सी कितना हो जाएगा, वन। पिछला सवाल में किया भी था। तो इस तरीके से आप इस सवाल को भी कर पाए। तो ध्यान रखिएगा यहाँ बेस अलग-अलग था, इसलिए हमने एक बेस में लाने के लिए सबको एक बेस में कन्वर्ट करने के लिए, और सब दिखने लगा log a log b log c, यानी तीन ही नंबर दिख रहा है। तो शुरुआत में ही log a को x log b को y, छोटा नंबर कुछ वेरिएबल से रिप्लेस करते हैं तो दिखने में कैलकुलेशन आसान लगने लगता है, वरना डरावना लगता है। log a log b log c कितना डरावना लग रहा है। ठीक है, moving to the next question. So this is what we have. दोनों एक ही जैसा क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन मैं कर देता हूं और एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ देता हूं। ठीक है, तो 24 बेस दो, दो बेस छियानवे, एक सौ बानवे बेस दो, दो बेस बारह, सब जगह आ, आप तो एक, एक काम कर सकते हैं, टू थ्री में लिख सकते हैं, मतलब सब में दो और तीन का ही मल्टीपल है तो दो और तीन में ला सकते हैं, वरना बारह का भी मल्टीपल सब में दिख रहा है तो आप बारह में भी ला के छोड़ सकते हैं, इसको टी मान लेंगे अगर जो तो। ठीक है, जैसे चलिए इसको करके दिखाता हूँ। लॉग चौबीस बेस टू को लिख सकते हैं दो गुने बारह, तो ये हो जाएगा one, log two base two one और प्लस लॉग बारह बेस टू, तो ये हो जाएगा टी, यानी this will be one plus t. Calculation आसान करने के लिए log टू बेस नाइन्टी सिक्स को लिख सकते हैं one upon log ninety six base two, तो इसको लिख सकते हैं नाइन्टी सिक्स को बारह गुने आठ, बारह गुने आठ को लिख सकते हैं लॉग बारह बेस टू प्लस लॉग आठ बेस दो, ये तो हो जाएगा टी, और आठ बेस टू को लिख सकते हैं टू का पावर थ्री, थ्री। ठीक है, अब जो है लॉग एक सौ बानवे, so one ninety two base two, this will be written as कितना हो जाएगा आपका, uh, शायद this will be बारह गुने सोलह, ठीक है, ठीक है। So this can be written as log 12 base 2 plus log 16 uh, 2 to the power 4 base 2. So this will be t plus 4. All right. So now putting all, यहाँ पर फिर से क्वेश्चन को रिराइट कर दें, log 24 बेस 2 बटा log 2 बेस छियानवे माइनस log 192 base 2 log 2 base 12। अगर जो हम लोग इसको निकालना चाहें तो कितना आएगा, तो देखिए log 24 बेस 2 कितना है, 1 प्लस टी, तो 1 plus t। Log 2 base 96, 2 base 96 ये नीचे लिखा हुआ है और आया है 1 अपॉन इतना, तो ये इसको लिखेंगे 1 अपॉन टी प्लस थ्री, हालांकि डायरेक्ट इसको ऊपर कर देते तो आ जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाएगा t plus four divided by कितना, टू बेस ट्वेल्व। हम लोग सब जगह टू बेस ट्वेल्व को टी मान लिए हैं, नहीं, एक्चुअली ट्वेल्व बेस टू को टी माने हैं। T is equal to twelve base two, sorry हम लोगों ने ट्वेल्व बेस टू को टी माना है, ठीक है। सब जगह ट्वेल्व बेस टू है, ट्वेल्व बेस टू है, ट्वेल्व बेस टू है, तो यहाँ पर हम लोग ट्वेल्व बेस टू कर देंगे, तो ये हो जाएगा टू बेस ट्वेल्व, ऊपर जाके ट्वेल्व बेस टू, तो ये टी हो जाएगा, टी हो जाएगा आपका ऊपर जाकर के t plus three into t plus one minus t square minus four t, तो t square t square cancel हो जाएगा, थ्री टी और फोर टी कैंसिल हो जाएगा, टी आ जाएगा तीन, कुछ इस तरीके का आ जाएगा, ठीक है। Now let's move to the next question. ये लॉगरिथमिक इक्वेशन सॉल्व करने के लिए बहुत ही सिंपल सवाल है। पहला सवाल को हम लोग देखते हैं, four to the power log three base nine plus nine to the power log four base two is equal to ten to the power log eighty three base x. देखिए यहाँ पर अगर जो आपको याद हो तो हम लोगों ने बोला था कि ये जो है थ्री बेस, अ, थ्री का स्क्वायर है, तो यहाँ जो स्क्वायर रहता है, यहाँ जो कोई भी पावर रहता है बेस, अ, का पावर वो डिवाइड होता है, तो हो जाएगा कितना, यहाँ पर हो जाएगा वन बाई टू और थ्री बेस थ्री बच जाएगा, तो हो जाएगा फोर का पावर वन बाई टू, और ये हो जाएगा आपका यहाँ से इसको अगर जो चार को लिखेंगे दो का पावर दो, तो ये आ जाएगा यहाँ पर टू बेस टू बच जाएगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा नौ का पावर दो, ये तो ये हो जाएगा दो और ये हो जाएगा इक्यासी, यानी हो गया एटी थ्री, ठीक है। अब ये एटी थ्री है यहाँ पर, तो इसको भी एक्सचेंज करके ये वाला फार्मूला से, कौन सा formula, a to the power log b base c is equal to, ये दोनों इंटरचेंज हो जाएगा, बी का power log a base c. इसको अगर जो इस्तेमाल करेंगे तो 83 का पावर कितना हो जाएगा, लॉग टेन बेस एक्स। देखिए यहाँ भी बेस सेम है 83, तो यहाँ पावर वन है तो यहाँ भी ये वन होगा, तो कितना आ जाएगा, one is equal to log ten base x, ठीक है। अब इस एक्स को इधर ले जाओगे तो हो जाएगा एक्स का power one is equal to ten, that means x is equal to ten, simple है, x is equal to ten, ऐसे भी जानते हैं टेन बेस टेन तो वन होगा। आई बात समझ में। दूसरा सवाल देखते हैं, दूसरा सवाल भी आसान सवाल है, दूसरा सवाल को करते हैं। दूसरा सवाल क्या बोल रहा है, सेकेंड क्वेश्चन is Two into x to the power log three base four plus three to the power log x base four is equal to twenty seven. देखो गौर से अगर आप x three four three x four यानी सब सेम है, यहाँ फोर, तीन दोनों को कुछ चेंज कर लो ना, इसको तीन को उठा के इधर ले आओ फार्मूला से। कौन सा फार्मूला जो बता रखा है, बार बार इस्तेमाल कर रहे हैं कि ये दोनों इंटरचेंज आपस में हो सकता है। तो ये क्या हो जाएगा, two into three to the power log x base four और plus three to the power log x base four is equal to twenty seven. इसको अगर जो टी कहोगे तो ये भी क्या होगा, टी होगा। तो two t plus three, three t is equal to twenty seven, t is equal to nine. T मतलब है थ्री का power log x base four is equal to three square. Base same है तो पावर भी क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो log x base four is equal to two, x is equal to ये चार इधर आ जाएगा, कितना आ जाएगा, सिक्सटीन। बहुत ही सिंपल सवाल है। All right, so that's all for this video. In the coming video also we will see some more examples of higher level and few uh, questions from previous year जो कि I T JEE mains और एडवांस में आए हैं। ठीक है, कीप प्रैक्टिसिंग अनटिल देन. अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। It's free of cost, complete learning of eleventh and twelfth up to JEE mains and advance level. Thank you, thank you for watching.